Hi guys, tasty home cook में आप सभी लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। गाइस, आज मैं आप लोगों के लिए लेकर आई हूँ एकदम एनर्जी से भरा हुआ लड्डू। इस लड्डू को आप अगर एक हफ्ते खा लेते हैं ना, विश्वास मानिए आपके कितने भी पुराने जो है घुटने का दर्द है, हड्डियों में जकड़न हो रही है, कमजोरी फील हो रही है, सुस्ती लग रही है, थकान हो गई है या फिर जोड़ों में दर्द हो रहा है, वो सभी छूमंतर हो जाएगा। साथ में मैं आपको यहाँ पर एक एनर्जी मिल्क भी बताऊंगी, तो पूरे वीडियो में बने रहिएगा। तो मैंने एक पैन गर्म होने के लिए रखा है और हमें यहाँ पर जो है रोस्ट करना है मखाना। तो मैंने ये 50 ग्राम मखाना लिया हुआ है। मखाने में बहुत ही ज़्यादा मात्रा में फाइबर मिलता है, जिसका सेवन करने से आपकी किडनी और दिल को काफ़ी फ़ायदा होता है। शरीर की जो कमजोरी होती है वो दूर होती है और एनर्जी आपको मिलती है। मखाने में जो कैल्शियम भरपूर मात्रा में मिलता है, जो कि आपकी हड्डियों के लिए काफ़ी फ़ायदेमंद होता है। तो हमें यहाँ पर मखाने को मैक्सिमम 3-4 मिनट तक भूनना है, जब तक कि मखाना आपका ना क्रिस्पी ना हो जाए। तो जब मखाने से हल्की हल्की सी खुशबू आने लगे ना, उसके बाद मखाने को एक दबा करके देखिए कुछ इस तरीके से, जब ये एकदम मतलब कि मैश हो जाए तब आप समझिए कि मखाना आपका बढ़िया से भूंज गया है। इसे निकाल के साइड में रखेंगे और इसी बर्तन में हम रोस्ट करेंगे यहाँ पर मूंगफली। बात करें मूंगफली की तो इसमें भी काफ़ी ज़्यादा जो है प्रोटीन और फाइबर पाया जाता है। साथ में आपको मिल जाता है एंटीऑक्सीडेंट, विटामिन और खनिज, जो कि आपके ब्लड शुगर को जो है कंट्रोल में रखता है और आपको काफ़ी फ़ायदा देता है। तो मैक्सिमम आपको यहाँ पर 4-5 मिनट तक मूंगफली को भी धीमी धीमी आंच में रोस्ट करना है। जैसे ही आप देखो कि ऊपर से जो है ना मूंगफली का छिलका कलर बदल रहा है और छिलका इस तरीके से प्रेस करो आप तो निकलने लगे। तो इसे हम थोड़ी देर ठंडा होने के लिए रख देते हैं। फिर हमें जो है यहाँ पर रोस्ट करना है काजू और बादाम। तो क्वांटिटी कम ज़्यादा किया जा सकता है, मैंने थोड़ा-थोड़ा दोनों चीज़ों को लिया हुआ है। इसे भी हमें जो है मैक्सिमम 2 मिनट तक रोस्ट कर लेना है। जैसे ये क्रिस्पी हो जाए ना, इसका कच्चापन निकल जाए और आप देखोगे कि काजू का हल्का सा कलर चेंज होने लगा है, तो इसे हमें बाहर निकाल के रखना है। साथ में हम रोस्ट करेंगे तिल। तो मैंने यहाँ पर ये सफ़ेद तिल लिया हुआ है। सफ़ेद तिल का सेवन अक्सर सर्दी के मौसम में ही किया जाता है, क्योंकि इसकी जो तासीर होती है वो गर्म होती है। तिल में मौजूद जो प्रोटीन होता है वो आपके शरीर को काफ़ी ज़्यादा एनर्जी देता है, आपके बाल और त्वचा को भी काफ़ी फ़ायदा पहुंचाता है। तो तिल हमारे यहाँ पर रोस्ट हो चुकी है, इसे बाहर निकाल करके रख देते हैं। साथ में हम लेंगे थोड़ा सा खसखस और इसे भी रोस्ट कर लेंगे।
तो खसखस के भी अपने अलग फ़ायदे हैं, जैसे कि अगर आपको सर्दी खांसी हो गई है, उल्टी आ रही है, पेशाब में जलन हो रही है, बुखार आ गया है, सर दर्द हो रहा है, तो ये सारी समस्याओं को जो है दूर करता है। तो खसखस की कई अलग अलग तरीके की रेसिपी बनती है, आप मेरे चैनल पर देख सकते हैं और आप इसका सेवन ज़रूर करिए। ये खसखस हमारी भी रोस्ट हो चुकी है, मैक्सिमम दो तीन मिनट में रोस्ट हो गया है, इसे निकाल कर रख लेते हैं। साथ में मैंने लिया हुआ है ये खजूर, तो मैंने खजूर का बीज निकाल दिया है और खजूर को जो है हमें ग्राइंड करना है। तो सभी चीज़ों को हम लोग एक ग्राइंडिंग जार में ऐड करेंगे। पहले यहाँ पर हम खजूर डाल देंगे क्योंकि खजूर के पीसेस बड़े-बड़े हैं। साथ में यहाँ पर मैंने काजू और बादाम डाल दिया है और मूंगफली ऐड कर देंगे। मूंगफली जो है छिलका निकाल दिया है मैंने, उसके बाद यूज़ करेंगे। और उसके बाद बचा है मखाना, इसे भी डाल देते हैं। थोड़ा सा मखाना मैंने बचा लिया है, उसको हम दूध में यूज़ करेंगे। तो सभी चीज़ों को ग्राइंड करके पाउडर तैयार कर लीजिए। यह हमारा पाउडर तैयार हो चुका है। चलिए अब मैं सबसे पहले आप लोगों को बताती हूँ कि एनर्जी मिल्क कैसे बनाना है। तो उसके लिए सबसे पहले आप दूध रख दीजिए गर्म होने के लिए। जितने लोगों के लिए बना रहे हैं उस हिसाब से दूध लीजिए। मैंने यहाँ पर ये दो ग्लास दूध लिया है। इसमें एक चम्मच चीनी ऐड करेंगे। क्वांटिटी कम ज़्यादा की जा सकती है, हमने खजूर का यूज़ किया है, इस बात का ध्यान रखिएगा। दूध में एक उबाल आने दीजिए, उसके बाद दूध को जो है हमें तुरंत बनाना है। तो दूध ले लेती हूँ मैं, इसमें हम ऐड करेंगे चार चम्मच पाउडर। दो ग्लास दूध में चार चम्मच, यानी एक ग्लास दूध में दो चम्मच यूज़ करना है आपको। फिर इसमें हम डाल देते हैं मखाना। जो मखाना बचा के रखा था ना मैंने, उसी को छोटे-छोटे पीस में चॉप कर लिया है मैंने। मिक्स कर दीजिए और इसे गर्मा-गर्म सर्व करेंगे। अक्सर सर्दी के मौसम में जो है ना, खाना खाने के बाद लोग गर्म दूध पीते हैं, तो आप जो है उन्हें इस तरीके से एनर्जी मिल्क बना करके दे सकते हैं, जो आपके खाना को पचाने में भी काफ़ी फ़ायदा करेगा और आपको काफ़ी एनर्जी भी देगा। उम्मीद करती हूँ कि आप लोगों को एनर्जी मिल्क की रेसिपी पसंद ज़रूर आएगी। आप मुझे जो है ज़रूर बताइएगा comment करके कि आप लोगों को रेसिपी कैसी लगी। चलिए अब लड्डू कैसे बांधना है वो बताती हूँ। सबसे पहले हम पाउडर में डाल देंगे तिल और खसखस। फिर इसमें हम ऐड करेंगे कंडेंस मिल्क। कंडेंस मिल्क डालने से आपके लड्डू में बिल्कुल भी मावा की कमी महसूस नहीं होगी, बहुत ही बढ़िया टेस्ट आएगा। कंडेंस मिल्क मीठा होता है और हमने खजूर का यूज़ किया है, इसलिए हमें गुड़ या चीनी बिल्कुल भी यूज़ नहीं करना है। सभी चीज़ों को अच्छी तरीके से मिक्स कर दीजिए। मिक्स करने के बाद जब आपका मिश्रण जो है ना बंधने लगे, हल्का सा प्रेस करके आप देखिए, तब आप समझिए कि लड्डू आपका बंध जाएगा। छोटे-छोटे लड्डू बांध लेंगे। इस लड्डू को एक बार आप बना लेते हैं तो काफ़ी टाइम तक स्टोर कर सकते हैं, क्योंकि हमने इसमें ऐसी कोई भी चीज़ यूज़ नहीं किया है जिससे आपका लड्डू ख़राब हो। तो आप इसे फ्रिज में नहीं रखिएगा, बाहर ही रखेंगे। और लड्डू की ये रेसिपी आप लोगों को कैसी लगी मुझे comment करके comment बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। उम्मीद करती हूँ कि आप लोगों को पसंद ज़रूर आया होगा। वीडियो को लाइक करिएगा। मिलते हैं हम आप लोगों से एक नई रेसिपी में। Bye guys.